कई भारतिय वैग्यानिकों ने अपने उलेखनी उपलब्धियों से हमारे देश को गौरवानवित किया है। शताबदी में प्रसिधी प्राप्थ हुई थी। डॉक्टर शंकर अभाजी भिसे का जन्म 29 अप्रेल 1860 को मुंबई में हुआ था। उन्होंने वजन और पैकिंग के लिए आटोमेटिक मशीन का नर्मान किया। अभाजी को बचपन सही विग्यान में काफी रुची थी। 14 साल की उम्र में उन्होंने कोल गैस बनाने वाले उपकरण का अविशकार किया। और 16 साल की उम्र में उन्होंने विदेश में जाने का फैसला लिया। 1890 से लेकर 1895 के दौरान उन्होंने ओप्टिकल इल्यूजन पर काम किया। उन्होंने ठोस पधार्त को दूसरे ठोस पधार्त में परिवर्तित करने की प्रक्रिया का प्रदर्शन किया इंग्लैंड के मैंचेस्टर में उन्होंने इस तरह की शो का आयोजन किया यूरूब के लोगों के अविशकार के सामने उनके अविशकार को श्रेष्ट माना गया इस पर अल्फरेड वैब वेग्यानिक ने उनकी तारीफ की और उनको गोल्ड मैडल से सम्मानित किया गया विसे ने कई रसोई के उपकरण, एक टेलीफोन, सिर्दत को ठीक करने के लिए एक उपकरण और सुचालित रूप से फ्लशिंग टॉलेट का आविशकार करने में भी महत्वपून भूमिका निभाई थी उस समय टाइप सी कास्टिंग की रफ्तार काफी धीमी होती थी विसे द्वारा बनाई गई मशीन के कारण छपाई काफी तेज होने लगी थी लंदन गे कुछ वेग्यानिकों और कुछ इंजिनियरों को उनके द्वारा बनाई गई इस मशीन पर भरोसा नहीं हुआ और उनको चुनौती दे दी अभाजी ने चुनौती को सीकार किया और 1908 में एक ऐसी मशीन का निर्मान किया जिससे अलग-अलग अक्षरों में छपाई हो सकती थी यानि हर मिनिट 1200 अलग-अलग अक्षरों की छपाई और असेंबिलिंग हो सकती थी तब ही से डौक्टर शंकर अभाजी भिसे को एडिसन ओफ इंडिया या भारत का एडिसन कहा जाने लगा डौक्टर शंकर अभाजी भिसे ने उस समय कई ऐसे अविशकार किये जिससे पूरे विश्वों में उनको ख्याती प्राप्त हुई और साथ ही सब ने उनके अविश्कारों को स्वीकारा 200 अविश्कारों में से लगभक 40 अविश्कार उनके नाम पर पेटेंट भी हुए डॉक्टर शंकरा भाजी भिसे का निधन 7 अप्रेल 1935 को हुआ था